हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका EXAM STUDY WITH SANGEETA में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारतीय इतिहास से बनने वाले एक इंपॉर्टेंट टॉपिक की। आज हम बात करेंगे गुप्त काल से बनने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। दोस्तों ये भारतीय इतिहास का पार्ट 18 है और गुप्त काल का पार्ट सेकंड है। यदि आपने इससे पहले के पार्ट नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। सभी पार्ट आपके आने वाली प्रतियोगिता परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट साबित होंगे। दोस्तों आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो रेलवे का एग्जाम हो, एसएससी का या फिर किसी स्टेट लेवल का एग्जाम, जहां भारतीय इतिहास एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है वहां गुप्त काल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए हम अपनी क्लास शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 31, गुप्त सत्यापत्य कला का सर्वो सर्वोत्कृष्ट मंदिर निम्न में से कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गुप्त सत्यापित कला का सर्वोत्कृष्ट मंदिर निम्न में से कौन सा है? तो यह है देवगढ़ का दस अवतार मंदिर। देवगढ़ का दस अवतार मंदिर। अजंताओं की गुफाओं में किन गुफाओं का निर्माण गुप्त काल में हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अजंता की गुफाओं में किन गुफाओं का निर्माण गुप्त काल में हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन सी, 16, 17, 19 नंबर की ये गुफा है जिनका निर्माण गुप्त काल में हुआ। अमर कोश के लेखक अमर सिंह किस शासक के दरबार में से जुड़े थे? अमर कोश के लेखक अमर सिंह किस शासक के दरबार से जुड़े थे? सही आंसर है ऑप्शन डी, चंद्रगुप्त द्वितीय। गुप्त संवत 319 से 320 को प्रारंभ करने का श्रेय किसको दिया जाता है? गुप्त संवत को प्रारंभ करने का श्रेय किसको दिया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर है ऑप्शन ए, चंद्रगुप्त प्रथम को। किसको? चंद्रगुप्त प्रथम को। चंद्रगुप्त प्रथम ने गुप्त संवत का प्रारंभ किस उपलक्ष्य में किया? चंद्रगुप्त प्रथम ने गुप्त संवत का प्रारंभ किस उपलक्ष्य में किया? सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, अपने राज्यारोहण के स्मारक के रूप में। ठीक है, अपने राज्यारोहण के स्मारक के रूप में। प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख का लेखक हरिषेण किस शासक का दरबारी कवि था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख का लेखक है कौन? हरिषेण। और ये किस शासक का दरबारी कवि था, ये आपसे पूछा जा रहा है। सही आंसर है ऑप्शन ए, समुद्रगुप्त का सर शासक का ये दरबारी कवि था। गुप्त काल को प्राचीन भारत का क्लासिकल युग क्यों कहा जाता है? क्वेश्चन है, गुप्त काल को प्राचीन भारत का क्लासिकल युग क्यों कहा जाता है? तो आपका सही आंसर है ऑप्शन बी, कला व साहित्य के क्षेत्र में क्षेत्र के अपने चरमो चरमोत्कर्ष पर पहुंचाने के कारण इसको क्लासिकल युग कहा जाता है।
सारनाथ के धमेक स्तूप का निर्माण किस काल में हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। सारनाथ के धमेक स्तूप का निर्माण किस काल में हुआ था? सही आंसर है गुप्त काल में। गुप्त काल की सोने की मुद्रा को कहा जाता था। क्वेश्चन है गुप्त काल की सोने की मुद्रा को क्या कहा जाता था? सही आंसर है दीनार कहा जाता था दोस्तों, इसको ध्यान रखिएगा। कुमार संभवम महाकाव्य किस कवि ने लिखा है? कुमार संभवम महाकाव्य किस कवि ने लिखा है? राइट आंसर है ऑप्शन डी कालिदास ने। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया, इस बात को ध्यान रखिएगा। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किस युग में हुई? नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किस युग में हुई? सही आंसर है, राइट आंसर है दोस्तों इसका गुप्त युग में। ठीक है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? गुप्त युग में। क्वेश्चन नंबर 42 देखते हैं, गुप्त युग में भू राजस्व की दर थी। गुप्त युग में भू राजस्व की दर थी। सही आंसर है ऑप्शन बी उपज का छठा भाग। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है। किस वंश के शासकों ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान दिया था? एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों। किस वंश के शासकों ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया था? आंसर है गुप्त वंश। किस वंश के शासकों ने मन सॉरी दिल्ली के मेहरौली के कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण में स्थित प्रसिद्ध लौह स्तंभ किसकी स्मृति में है? यूपी पीसीएस में क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन है दिल्ली के मेहरौली के कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण में स्थित प्रसिद्ध लौह स्तंभ किसकी स्मृति में है? तो यह है चंद्र की स्मृति में। किसकी? चंद्र की स्मृति में। कालिदास द्वारा रचित मालविका मालविका निगम मित्र नाटक का नायक कौन था? क्वेश्चन यूपी पीसीएस में पूछा गया है ये। सही आंसर इसका ऑप्शन सी अग्निमित्र। क्या है इसका सही आंसर? अग्निमित्र। क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं। समुद्रगुप्त की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन किस अभिलेख में उपलब्ध है? क्वेश्चन यूपी पीसीएस के साथ साथ बीपीएससी में पूछा गया है। समुद्रगुप्त की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन किस, उसके किस अभिलेख में उपलब्ध है? राइट आंसर है ऑप्शन डी प्रयाग के। कह रहा है देखिए उसके किस अभिलेख में? प्रयाग के। तो ये समुद्रगुप्त का ही अभिलेख है। अगला है निम्न में से किस काल में स्त्रियों की पुरुषों से बराबरी थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। किस काल में स्त्रियों की पुरुषों से बराबरी थी, किस काल में? राइट आंसर है ऑप्शन ए गुप्त काल में स्त्रियों की पुरुषों से बराबरी थी। कौन सा राजवंश हूणों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ? यूपी पीसीएस में क्वेश्चन है ये, यानी कि एग्जाम में पूछा गया कौन सा राजवंश हूणों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ। राइट आंसर है ऑप्शन सी गुप्त वंश। निम्नलिखित में से कौन सा नाटक कालिदास ने नहीं लिखा था?
एमपीपीसीएस में क्वेश्चन पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सा नाटक कालिदास ने नहीं लिखा था? सही आंसर है जानकी हरण। ठीक है, जानकी हरण इसे कालिदास ने नहीं लिखा, लेकिन बाकी के याद रखिएगा, यहाँ से एग्जाम में पूछ सकता है आपसे। मालविकाग्निमित्रम ये कालिदास का है, अभिज्ञान शकुंतलम कालिदास द्वारा लिखा गया, विक्रमोर्वशीयम ये भी कालिदास द्वारा लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है, अजंता गुफाओं के सरीखी जैसी गुफाएं मध्य प्रदेश में कहां पर हैं? एमपीपीसीएस में क्वेश्चन ये पूछा गया है। अजंता गुफाओं के सरीखी जैसी गुफाएं मध्य प्रदेश में कहां पर स्थित हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए बाघ या फिर धार कह सकते हैं आप इसको। गुप्त वंश की अवधि का शासन क्या था? सीपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया, गुप्त वंश की अवधि का शासन क्या था? राइट आंसर है ऑप्शन ए 319 से 500 ईस्वा ईस्वी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल विवाह की प्रथा आरंभ हुई। बाल विवाह की प्रथा आरंभ हुई, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। राइट आंसर है ऑप्शन सी गुप्त काल में। सोने के सर्वाधिक सिक्के किस काल में जारी किए गए? क्वेश्चन है सोने के सर्वाधिक सिक्के किस काल में जारी किए गए? राइट आंसर है ऑप्शन बी गुप्त काल में सोने के सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए। यूरोपीय भाषा में अनुदित या अनुवादित प्रथम भारतीय ग्रंथ कौन सा है? क्वेश्चन है यूरोपीय भाषा में अनुदित अथवा अनुवादित प्रथम भारतीय ग्रंथ कौन सा है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी अभिज्ञान शकुंतलम। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, सती प्रथा का पहला उल्लेख कहां से मिलता है? सती प्रथा का पहला उल्लेख कहां से मिलता है? तो ये मिलता है एरण अभिलेख से। किससे? एरण अभिलेख से। नेक्स्ट है गुप्त वंश के निम्नलिखित शासकों का शासकों को क्रम से लगाइए। क्वेश्चन है आपके पास, गुप्त वंश के निम्नलिखित शासकों को क्रम से लगाइए। तो दोस्तों देखिए, इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। अक्सर ये क्वेश्चन एसएससी में आपको ज्यादा देखने को मिलेंगे, तो आप वीडियो को रोकिए और इसका आंसर लगाइए। फिलहाल मैं आपको इसका सही आंसर बता देता हूं। सही आंसर है ऑप्शन ई, ऑप्शन ई, ठीक है ना, ऑप्शन ई इसका सही आंसर है, यानी कि ये पहले से ही सही क्रम में है। तो पहले आया चंद्रगुप्त फर्स्ट, इसके बाद समुद्रगुप्त, फिर चंद्रगुप्त द्वितीय, फिर है कुमारगुप्त, इसके बाद स्कंदगुप्त। ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। क्वेश्चन नंबर 58 देखते हैं, गुप्तकालीन सिक्कों का सबसे बड़ा ढेर कहां से प्राप्त हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। गुप्तकालीन सिक्कों का सबसे बड़ा ढेर कहां से प्राप्त हुआ है? लगाइए इसका आंसर। सही आंसर है ऑप्शन ए बयाना, भरतपुर से। ठीक है, गुप्तकालीन सिक्कों का सबसे बड़ा ढेर कहां से प्राप्त हुआ है? बयाना, भरतपुर से। किस गुप्त शासक को नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक माना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन बीपीएससी के एग्जाम में पूछा गया। किस गुप्त शासक को नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक माना जाता है? सही आंसर है कुमार गुप्त फर्स्ट को। ठीक है, कुमार गुप्त फर्स्ट को, कुमार गुप्त फर्स्ट को नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, कथन में है, कथन में ए कथन में कहा गया है, प्राचीन भारत में सामंती व्यवस्था का अभ्युदय सैनिक अभियानों में देखा जा सकता है। क्या है कथन ए? प्राचीन भारत में सामंती व्यवस्था का अभ्युदय सैनिक अभियानों में देखा जा सकता है। कथन आर में कह रहा है, गुप्त काल में सामंती व्यवस्था का पर्याप्त विस्तार हुआ था। गुप्त काल में सामंती व्यवस्था का पर्याप्त विस्तार हुआ था। तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी। ए और आर दोनों ही सही हैं। ए और आर दोनों ही सही हैं, यानी कि प्राचीन भारत में सामंती व्यवस्था का अभ्युदय सैनिक अभियान में देखा जा सकता है और गुप्त काल में सामंती व्यवस्था का पर्याप्त विस्तार हुआ था, दोनों ही सही हैं। लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता, इस बात को ध्यान रखिएगा, आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। दोस्तों आज का प्रैक्टिस सेट यहीं एंड होता है। उम्मीद करता हूं आपको सभी क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, समझ आए होंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।